नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है Cricket Kesari में। मैं हूं अभिनव। टी ट्वेंटी विश्व कप इतिहास में आज पहली बार हुआ जब दो बार की विश्व चैंपियन वेस्ट इंडीज की टीम विश्व कप के लिए क्वालीफाई भी नहीं कर पाई। आज कैरेबियन टीम अपने स्टार खिलाड़ियों को ज़रूर याद कर रही होगी, जिन्होंने एक वक्त पर इतिहास के पन्नों में एक सुनहरे अक्षर से अपने देश का नाम सबसे ऊपर लिखा था। हम ये मान सकते हैं कि कोई भी टीम हार जाए तो चलता है, पर कोशिश भी ना करे, मुकाबले में एक वक्त के लिए भी मैच को अपने तरफ ना ला पाए, ये तो गहरे सोच वाली बात है। दो हज़ार बाईस के टी ट्वेंटी विश्व कप के क्वालिफायर की शुरुआत ही उलटफेर से हुई थी, मगर किसे पता था कि अंत भी उलटफेर से ही होगी। क्वालिफायर ग्रुप बी के पहले मुकाबले में वेस्ट इंडीज़ को पहले स्कॉटलैंड के हाथों हार का सामना करना पड़ा और फिर आज आयरलैंड के खिलाफ। स्कॉटलैंड से हारने के बाद किसी ने नहीं सोचा था कि दो बार की टी ट्वेंटी विश्व चैंपियन कमबैक नहीं कर पाएगी, पर आज ये पता चल गया कि जो कोई नहीं सोच रहा है वही टी ट्वेंटी विश्व कप के आठवें एडिशन में होने वाला है। जी हाँ, सभी लोग अनुमान लगा रहे थे कि वेस्ट इंडीज़ एक डार्क हॉर्स बनकर विश्व कप में उभरेगी, पर यह अब नामुमकिन है। अब वेस्ट इंडीज़ भी आज रियलाइज़ करेगा कि वो कितने पानी में जा चुकी है कि वो सुपर बारह में भी अपनी जगह नहीं बना पाई। वेस्ट इंडीज़ ने आज टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, पर यह फैसला टीम के लिए कारगर साबित नहीं हुआ। टीम की धीमी शुरुआत हुई और अंत में भी तेज नहीं हो पाई। पूरी टीम मात्र एक सौ छियालीस रन ही बना सकी। कैरेबियन खिलाड़ी ब्रैंडन किंग नाबाद अड़तालीस गेंदों पर बासठ रन बनाए, बाकी खिलाड़ी फिसड्डी साबित हुए। वहीं आयरलैंड के गैरेथ डिलाने ने कसी हुई गेंदबाजी की और अपने चार ओवरों में तीन विकेट चटकाकर सिर्फ सोलह रन ही दिए, जिसकी वजह से वेस्ट इंडीज़ बैकफुट पर आ गया और इसी वजह से उन्हें प्लेयर ऑफ the match भी चुना गया। वहीं आयरलैंड के बल्ले से पारी की शुरुआत काफ़ी तेज हुई और शुरुआती ओवरों में ही टीम ने बता दिया कि यह मुकाबला उन्हीं के नाम होने वाला है। कप्तान एंड्रयू बैलबिर्नी की सत्ताईस रन की पारी और ओपनर पॉल स्टर्लिंग की नाबाद अड़तालीस गेंदों पर छियासठ रन की जबरदस्त पारी के बदौलत वेस्ट इंडीज़ की हार निश्चित हो गई, जिसके बाद विकेटकीपर बल्लेबाज लॉर्कन टकर ने नाबाद पैंतालीस रन की पारी खेलकर न सिर्फ मुकाबले को जीता बल्कि सुपर बारह में अपनी जगह भी पक्का कर ली। टीम ने शानदार खेला और नौ विकेट की आसान जीत हासिल कर ली और एक अचीवमेंट हासिल किया। क्रिकेट से जुड़ी ऐसी और भी अपडेट को जानने के लिए देखते रहिए cricket kesari.